दोस्तों गिलोई एक बहुत ही महत्पून आयरुवेदिक हर्भ है इसलिए यह बहुत सी आयरुवेदिक दवाई बनाने में कामाती है अब जानते हैं गिलोई में और शदिये गोन कौन कौन से पाए जाते हैं जैसे की खून साफ करना, एंटी बैक्टिरियल गोन, एंटी वा पत्क्रिक्म करने वाले गोन अच्छा करने वाले गोन और सभी पेट संबंधी रोगोग ठीक करने वाले गोनों के अलावा और विह बहुत से गोन गिलोई में पाए जाते हैं इसलिए इस हर्भ को बुखार कम करने वाली भी कन देरुवेदिक दाउयों में इस्तमाल किया गिलोई आपके शरीर के रोग परती रोधक्षमता को बढ़ाती है यह हर्ब आपके शरीर को डियोकसिफाई करता है और आपकी लीवर और शरीर से हानेकारत्तों को दूर करने में मदद करता है इसकी एंटी बैक्टीरियल और एंटी वाइरल गुण आपको कई परकार की बैक जर्टर बनाती है आप आधे ग्राम गिलोई के पाउडर को आवले के जूस के साथ ले सकते हैं या फिर गिलोई का जूस भी पी सकते हैं गिलोई आपकी तुचा को लंबे समय तक जवा और सुन्दर बनाने में मदद करती है गिलोई आखों के लिए भी बहुत फायदेमन म मदद करता है यह आपकी memory को तेज करता है तथा साथ ही आपको मांसिक तनाव और depression से लडने में मदद करता है यह खून को शुद करता है और उसकी मातरा को बढ़ाता है और यह आपको heart attack और दूसरी दिल संबंधी बिमारियों से बचाए रखता है तो दोस्तों अब जानते हैं गिलोई के कुछ प्रचलित घर एलोनुस के अगर आपको लिकोरिया की समस्या हो तो गिलोई का जूस पीकर इसे दूर किया जा सकता है तो अचा के रोगों को गिलोई जूस और नीम पाउडर के मिश्रन से ठीक क किया जा सकता है गिलोई के जूस को छास में मिलाकर पीने से बावासीर से मुक्ते मिल जाती है तो दोस्तों अब जानते हैं गिलोई के नुकसान क्या है गिलोई वैसे तो बहुत लाबदायक हरबल है लेकिन कुछ इस्तिती में यह नुकसान भी कर सकता है अगर आप के बाद इस्तमाल नहीं करना चाहिए दोस्तों गिलोई पांस साल से कम उम्र के बच्चों को बिलकुल ना दे तो दोस्तों यह है गिलोई खाने के फायदी और नुकसान इसी तरह और भी हेल्दी और ब्यूटी टिप्स के लिए सब्सक्राइब करें